उसका नाम था रहमान जिया और मेरा नाम है वाहिदा भेकम, मेरे बेटा का नाम फायस खान, हम असाम नौगाओं में उसको मिली पर हमारी फोन में बात हुई तक्रिमन तीन महीने सार महीने में बात हुई बात होकर मुझे बोला हम आपको गुमाने ले जाते हैं पर उसके उसका मतलब एक पसंजी जत्त, एक रंजी जत्त, एक रानवार होसेन इन तीन बंदें उनकी के साथ मिले हुई थे बीते दिन पाकिस्तान सरकार के दौरा भारत के असाम में रहने वाले वाहिदा बेगम और उनके 13 साल के बेटे को पाकिस्तान की जेल से रहा किया गया और अटारी वागा बाडर के रही वो गुरुनगरी अम्रिजसर पहुंचे आपको बतावें कि 2022 में पाकिस्तान के एक शक्स के दौरा बहला फुसला कर इस महिला को पाकिस्तान जाने के लिए कह सकते हैं फूर्स किया जाता है और उसके बाद जब इस महिला को पता लगता है कि मेरे साथ धका किया जा रहा है मेरे साथ जाती की जा रही है तो उनको व हाथसा वापरा क्या वहां मंजर था उस सब चर्चक करने के लिए हमारे साथ पाइदा बेकम मजूद हैं कल आप अटारी बागा वाडर के रही हमरें सर पहुंचे हैं 2022 में क्या ऐसा हुआ क्या हाथसा आया या क्या मंजर ऐसा बना के पाकिस्तान आप कैसे पहुंचे और क्या और जवर शक्सको नाम था जर्बत उसका नाम था रह्मान जिया और ऑफ फिर फोष no-oda में उसको मिली ऑने बाद हुई हमसे बूला हम अपको घुमाने ले जाते हैं ते यूयु उसके साथ तीन Dan पता नहीं था उन तीन बंदे उसके साथ मिले हुए थे उसने मुझे घुमाने के लिए गौांटी लेकर आया गौांटी से बोलते हैं फायस को मुझे अलग कर दिया फायस को दूसरे बंदे ने उठाया और मुझे दूसरे बंदे में मेरे बेटा कहा है तो मिल जाएंगे सबर ऐसे कलकता आगा फिर मुझे फायस नहीं मिला दूसरे थे मुझे मुझे पता नहीं ले आए तुम को मिलाने के लिए फिर मैं यह जैन उस्ते इंटरनेंसल्न ईंटरोटल में थेरी कुझ दूसरे में मेने कहा मुझे नहीं जाना है कि श्व् 빵रوب मालता-τοडी ठीटए ऑपने पर피संजी देख टालुकत-था बनायत कहा नहीं दी लुएंब कर इतते ही तो एक हैं नहीं से नहीं आख परणफ कि लिए बश्व को रूप गई लिवन तो जोिए डूपायों। जब मुझे दुबाई में दिया गोली तब मैं तीन चार दिन को मुझे पता नहीं चला ना क्या हो रहा है मंच सब नंबर डिलेट कर दिया उडर से मुझे नासा का गोली देकर आफगानिस्तन ले गया पर अधर से मेरा जाली पास-पूर्ट बना एहाँ and the K commanders मेरा मुझे और फइसको बेच रहे थे और बहुते हैं the Pannegal Break 2022 विद्इश्टों इतना पैसों की भी आपस में〜 पैसा की होगे पैसा मौत बढ़ रहे हैं । रहां है उप अदर लेचा की थे थे य। अब गानी बोलते हैं तोफ गानी उज़े पता है वर पैसा है दरह भी पैसा है और वन लोग पॉस्टो बोलते मुझे पॉस्टो समझ में यहीं आते पिर जब बोला है तुम दुसरे बंदे के साथ जाओगे तो मनें कहा इतने दूर से इतना तोर्चालर कर मैं आई हूँ पाकिस्तन की बर्ड के आर्मी फौस था उन लोग की पास में घे मैं में हिंडूस्तानी हो मुझे मदद कर मुझे मेरे साथ गलत हो रहा है में पाकिस्ताना नहीं साथ नोगों किसी को फून क्या पर पाखिस्तानी पैसा दो लाग देते हो तो ले तुम्हारी वचेस्टान के आपको दुच्ताना पाखिस्तान बनना इसलिए उसको मारा फिर हम दो दिन आर्मी की कस्तेदी में रहा तब मुझे पता सला में धर का खाना अलग है थेली खराभ हो गई ना प्रसका नाम जाए तो उन्होंने जब आपको अपने प्यार में बहलाया फुसलाया तब और नाम बताया था उसका नाम था गुल कागाशफड नाम बताया नाम बितने महीने जो है आपका पहले उन्स संबन रहा फिर कब भारत आपको लेने आए कि भारत में भारत में लेनी मुझे नहीं आए उठर काम करतें बहुत सालों से मुझे पता नहीं मुझे बता एक जबदा है एक जगह परिवार वालों को पता था कि आपका उनसे संबंध है आप जैसे वो आपको मिलने आए पहले भी अकसर आपकी फोन पर बात होती होगी वहांश में पडिवार में मेरे आपाफों होती है ना मेरे आमी है उन्हों को पता नहीं है उन लोगा ने उन दोछनेृ पास्पोर्ण बॉग्र तुट वारा ही बनाएग आपके आपके यह और आने उन्हूub को चाहिए तालीबान को उसके पता जैनल तो आप वहां कितनी महीने पाकिस्तान की जेल में रहे हैं जब मुझे आर्मी लोगों ने दिया में मुझे हुआ के पास में कोईता जेल में मुझे रखक जेल भी और मैं रहुआ कर दो इपमाद जोर नहीं कि ना है खंडध यद्स ने खतम किया मेरा बनेम रखाust साथ वहां लग लग जेल में आप रहें पाकिस्तान के वहां पर जो जेल के वहां पर दिकारी थे उनके द्वारा भी कोई टॉर्चर किया गया ने ने उसके विद्वारा नहीं अच्छे थे बंदे एसास कटें लेकिन इजी इंटर्विव में आपने यह भी कहा है कि मुझे पाकिस्तान के लोगों पर भरहूसा नहीं हैं जिस महाल से जिस दौर से मैं निकली हूँ काफी मेरे लिए धरदा था इस बात को में ही हंडूसतन को भी बता कई दिखारियों से बाचित की तब आपके पास कोई अपना प्रूफ था या सभी जो कह सकते हैं प्रूफ को कोन की तरफ से पाड़ दिया एक कागस था मेरे बेग में था और भूटर जो हम लोग भैक्सिन लगाते हैं ना भैक्सिन का कागस था उस कागस से मेरा डिटेल निकल निकल गया तो अभी आप अमरिज सर में कब तक रहेंगे कब अपने अपने पता नहीं अभी सार लोग जली मुझे इधर से फारिग कर दे वाहिदा बेगम की कहानी कैसे एक शक्स के दोरा पहले बहला फुसला कर उनको प्यार के जहांसे में पाकिस्तान ले जाने के लिए लालच दिया जाता है और पहले असाम से वो कलकता जाते हैं वहां से डुबई पहुंचने हैं और इसमाईला को खोशनी रहता है क्या हो रहा है क्या जाती मेरे साथ हो रही है और जब उस चीज़ की बनक लगती है तो तब समा और भी चुका होता है पर बेबस होकर मजबूर होकर यह मा बेटा उसके शक्स के साथ जो पाकिस्तान जाने के लिए पहुंचते हैं वहां संथे उनके द्वारा इनको अलग लग जेल में रखा गया और कल यह अमरिज सर पहुंचे और यहां रेड क्रॉस की जो सराय यहां पर अभी यह विश्राम कर रहे हैं और यहां से आगे जब कारवी सब कागजी कंप्लेट हो जाएगी पूरी हो जाएगी उसके बाद यह अप सबरवाल न्यूजेटी